सो गाइस, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि ali bilal जो arnold classic में कम्पीट करने वाले थे इस साल, जो ओहायो में होने वाला है, उससे वो बाहर हो चुके हैं because of some personal reasons. So अभी तक उन्होंने कंफर्म नहीं किया है कि एक्चुअल में रीज़न क्या है उनको, उन, उनकी इस कंपटीशन से बाहर होना, बट सुन वो मुझे लगता है कि वो कंफर्म कर देंगे कि क्यों उन्होंने इस कंपटीशन से ब्रेक लिया है फ़िलहाल के लिए। सो, ये काफ़ी एक डिसअपॉइंटमेंट है because for the fans, because हमें काफ़ी उम्मीदें थी कि कोई एशिया से खेलेंगे arnold classic ohio, जो कि second biggest bodybuilding show है पूरे वर्ल्ड में। So it's a disappointment for us guys, but as you know कि वो बहुत कंपटीशन खेलते हुए आए हैं रिसेंटली। उन्होंने पांच कंपटीशन लगातार खेले हैं और उन, वो उसमें से चार उन्होंने जीते भी हैं। सो इसलिए शायद उन्होंने ये डिसीजन लिया है शायद, और ये काफ़ी स्मार्ट डिसीजन है बिकॉज उनको बॉडी, उनकी बॉडी रेस्ट, उनकी बॉडी को रेस्ट भी चाहिए फ़िलहाल के लिए, बिकॉज वो काफ़ी लगातार कंपटीशन खेलते आ रहे हैं। और आपको पता ही होगा कि जब आप प्रेप बहुत ही ज़्यादा करते हो तो आपकी बॉडी थक जाती है। सो आई थिंक ये काफ़ी स्मार्ट डिसीजन है उनकी तरफ से। सो, तो ali bilal ने अभी तक कुछ कंफर्म नहीं किया है, तो देखते हैं कि वो अगला कंपटीशन कौन सा खेलते हैं, बिकॉज उनके लिए हमेशा एक एक्साइटमेंट बनी रहती है, बिकॉज वो काफ़ी ज़्यादा शो भी जीते हैं बिकॉज, और उनके सारे काफ़ी इंडियन फैंस भी हैं। सो देखते हैं कि फ़िलहाल वो क्या करते हैं, अपना नेक्स्ट स्टेप कौन सा होने वाला है, बिकॉज अगले साल के ओलंपिया, इस साल के ओलंपिया के लिए भी वो अभी तक क्वालिफाइड नहीं है। सो जल्दी मुझे लगता है कि वो एक प्रो शो खेलेंगे और इस साल के mr olympia के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे गाइस। और so I hope for the best guys. So देखते हैं क्या होता है इन फ्यूचर। सो ऐसे ही bodybuilding न्यूज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस, एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको कोई भी bodybuilding से जुड़े अपडेट मिस ना हो।